नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल पे। दोस्तों ये मेरा पुराना कैसेट प्लेयर है, इसमें CD DVD लगती थी और साथ में कैसेट भी लगती थी, लेकिन अब ये बिल्कुल भी यूज़ में नहीं आ रहा है, पुराना हो चुका है और इससे रिलेटेड मेरे पास कोई कैसेट भी नहीं है। तो दोस्तों मैं इसको aux में कैसे कन्वर्ट कर सकता हूँ, मोबाइल के गाने कैसे बजा सकता हूँ, इसमें कोई भी ऑप्शंस नहीं है ऑडियो इनपुट का, सारे आउटपुट के ऑप्शंस हैं। तो इसी जो फिलिप्स का टेप रिकॉर्डर है इसमें भी आप aux लगा सकते हैं बड़ी आसानी से, इसमें कोई ज़्यादा आपको परेशानी नहीं आएगी। इसमें देखिए दोस्तों ये कैसेट प्लेयर है, आप जैसे इसको ऑन करेंगे यानी कि इसको इंजेक्ट करेंगे कैसेट को, तो ऊपर आपको हेड दिखाई देगा। दोस्तों ये सभी कैसेट प्लेयर में आपको दिख जाएगा, इसमें आपको कहीं भी ढूंढने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, सब में सेम ही होता है। आप देखिए दोस्तों ऊपर आप देखेंगे तो ये हेड होता है, यहाँ से इसका जो ऑडियो है यहाँ से इसको मिलता है, मिनी ऑडियो मिलता है, प्री एम्पलीफायर जिसको बोलते हैं, यहीं से ये रीड करता है। तो इसी की तरह हम अपनी aux cable लगाएंगे, वो किस तरीके से लगाएंगे इस वीडियो में हम सीखेंगे। आपका कोई सा भी कैसेट प्लेयर हो कोई मायने नहीं रखता है, आप इस सेम इसी प्रोसेस से उसमें aux cable लगा सकते हैं। आप चाहे तो उसमें ब्लूटूथ भी लगा सकते हैं, मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हैं, लेकिन अभी हम aux cable लगाना सीखेंगे। देखिए दोस्तों ये जो केबल है aux cable है, ये सभी टेप रिकॉर्डर में आपको मिल जाएगी। ये ब्राउन कलर की एक aux cable है जिसके अंदर आप अपनी aux cable जोड़ सकते हैं एक्सटर्नल। हम इसको काटेंगे तो आपको इसके अंदर कई वायरें दिखेगी, लेकिन आपको सिर्फ दो ही वायर इसमें यूज़ करनी है। देखिए दोस्तों इसमें पहचानने का आसान तरीका है, एक तो ऊपर एक जाली वाली वायर होगी, इसमें हमें ग्राउंड कनेक्ट करना है अपने aux cable का, इसको आप सेपरेट कर लीजिए। और दूसरी वायर आपको किस तरीके से छांटनी है, आप इस टेप रिकॉर्डर को पहले चालू करिए। चालू करने के बाद में आप इसके अंदर इसका जो स्विच है इसको ऑन करना है, यानी कि आपका जो कैसेट प्लेयर का जो प्ले वाला बटन है उसको दबाएंगे तो यहाँ पे स्विच ऑटोमेटिक ही दब जाएगा और आपका जो ये ऑडियो सिस्टम है वो चालू हो जाएगा। देखिए दोस्तों इस तरीके से इसको स्विच को ऐसे आप दबाएंगे प्ले बटन को कैसेट वाले को, तो यहाँ पे स्विच चालू हो जाएगा और आपकी मोटर भी घूमने लगेगी और इसमें ऑडियो भी आपको आना शुरू हो जाएगा। ऑडियो चेक करने के लिए आप इस पर हाथ लगाएंगे तो 2 2 की आवाज़ आएगी, यानी कि उसमें से कुछ सिग्नल आपके हाथ के द्वारा जाते हैं और एम्पलीफाई होकर स्पीकर से सुनाई देते हैं। देखिए दोस्तों इसमें रेड कलर के अंदर आप मुझे ऑडियो दिखाई सुनाई दे रहा है, तो ये मैं रेड कलर का छांट लूँगा और दूसरे जितने भी वायर है उसको काट दूंगा। और साथ में एक aux cable ले लेंगे आप कोई सी भी, उसको बीच में से काटेंगे तो उसमें से भी 3 वायर निकलेगी और जो 3 वायर है उसमें से एक जो ब्लैक वाली वायर है वो एक ग्राउंड की होती है और बाकी बची हुई 2 वायर होती है उसमें आप किसी में भी आप कनेक्ट। चलो मैं दोनों जो रेड वायर है उनको आपस में जोड़ देता हूँ और जोड़ के अपने जो मोबाइल है मेरा उसमें मैं चला के देखता हूँ। आप जैसे ही इसकी पिन को टच करेंगे तो आपको ऑडियो सुनाई देगा, टिक टिक की आवाज़ आएगी। तो दोस्तों इसी से आपको पता चल जाएगा कि आपका जो कनेक्शन है वो सही है। अब ये देखना है कि आपका मोबाइल इसको सपोर्ट करता है या नहीं करता है। यदि मोबाइल सपोर्ट नहीं करता है, उसमें आपका मोबाइल हैंग होने लगता है, तो इसकी जो वायर है रेड वाली वायर उसको आप दूसरी वायर से रिप्लेस कर देंगे और फिर इसमें लगा के देखेंगे तो आपका ये 100% काम करने लग जाएगा।
अब देखिए दोस्तों, जैसे aux की पिन को टच करेंगे तो इसमें से ऑडियो सुनाई देगा। अब हमें क्या करना है, अपने मोबाइल के अंदर इस aux cable को लगा देना है और इसको चला के देखना है। देखिए दोस्तों, ये एकदम सही चल रहा है मेरा फ़ोन। चलिए दोस्तों, हम इसकी केबल को निकालते हैं और समझ लीजिए अगर मेरा aux cable काम नहीं कर रही होती ढंग से तो मैं क्या करता, इसका जो वायर है उसको रिप्लेस करता दूसरे वायर से। यानी कि आपको जो टेप रिकॉर्डर्स में से वायर आ रही है उसको वहीं रखना है, लेकिन जो aux cable है उसकी वायर को एक दूसरे से चेंज करना है। जैसे मेरी लाल लाल जुड़ी हुई थी, अब मैं इसको चेंज कर देता हूँ, जो लाल के साथ में ग्रीन को टच करके देखता हूँ और फिर अपना मोबाइल चला के देखता हूँ। तो दोस्तों आप ऐसा करेंगे तो आपका ये aux cable इसके अंदर अटैच हो जाएगी और हमेशा के लिए बहुत अच्छा साउंड सुनाई देगा आपको। आपका पुराना जो टेप रिकॉर्डर है वो एकदम शानदार नए तरीके से काम करने लगेगा। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा टॉपिक, प्लीज़ मुझे कमेंट जरूर करिएगा। और हाँ दोस्तों, जैसे आप इसको लगाने के बाद में इसको अच्छी तरीके से टैपिंग कर दीजिएगा अलग अलग वायर को, और ये तभी काम करेगा आपका जब आप टेप रिकॉर्डर के जो प्ले वाला बटन है उसको प्रेस कर देंगे, तभी आपका ये ऑडियो सिग्नल इसके अंदर चालू हो जाएगा, क्योंकि उसमें स्विच लगा होता है। वो स्विच ऑन होने के बाद ही ये टेप रिकॉर्डर वाला फंक्शन इसमें काम करने लगता है। देखिए दोस्तों, आप इसके जो स्टैंड है उसको इस तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों जो टेप रिकॉर्डर में से जो वायर है, हेड की जो वायर है उसमें जो जितने भी वायर निकलेगी उसमें से एक वायर वोल्ट की होती है, यानी कि उसमें 12 वोल्ट तक भी आउट होते हैं। तो ध्यान रहे आप वो वायर कनेक्ट ना करें, सिर्फ आपको जो ऑडियो ले जाने वाली वायर है उसी से aux की cable कनेक्ट करनी है। अगर आपने वोल्ट वाली वायर से अगर कनेक्ट कर दी है अपने aux cable को और वो फ़ोन में चली गई तो हो सकता है फ़ोन ख़राब भी हो सकता है। तो ये एक ध्यान रखने वाली चीज़ है कि आपको डिसाइड करना है कि जो हेड में जो वायर है वो ऑडियो ले जाने वाली वायर है, यानी जैसे उस वायर को आप टच करेंगे तो उसमें आपके स्पीकर में से एक साउंड सुनाई देगा। उसी वायर को आपको aux की cable में कनेक्ट करना है और बाकी जितनी वायर है उसको काट देना है और सिर्फ एक वायर है वो आपको aux की जो वायर है वो उसकी ग्राउंड से टच करनी है, यानी कि उसकी जो जाली वाली वायर है उससे भी आप ग्राउंड ले सकते हैं और आपका ये ऑडियो वाला aux cable connect हो जाएगी।